Hello dear friends, welcome to my channel. सबसे पहले आप सबको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। हैप्पी दिवाली। आज हम बनाने जा रहे हैं लाल पेड़े। तो इसको बनाने के लिए हमने लिया है दो लीटर दूध। दूध को हाई फ्लेम पे पकाना है। हाई फ्लेम पे दूध जल्दी रिड्यूस हो जाता है, इसलिए हाई फ्लेम पे पकाएँगे। तो दूध को पकाते रहना है जब तक कि वो गाढ़ा ना हो जाए। आप देख सकते हैं दूध पहले से कम हो चुका है। मैंने यहाँ पे आयरन की कढ़ाई का यूज किया है। आप इसे आयरन की कढ़ाई में ही बनाएं, एल्युमिनियम या नॉन स्टिक में बिल्कुल ना बनाएं। कोई भी खोए की sweet dish होती है उसे आयरन की कढ़ाई में ही बनाना चाहिए, वो आयरन की कढ़ाई में ही अच्छा बनता है। तो पहले से दूध गाढ़ा हो रहा है, लेकिन इसे और गाढ़ा करना है जब तक कि दूध हाफ रिड्यूज ना हो जाए। और इसे तले से लगाते हुए चम्मच को चलाना है, क्योंकि तले में अगर लग जाएगा तो पूरा sweet dish खराब हो जाएगा। बगल से भी इसे साइड से खुरच लेते हैं। और गैस का फ्लेम हाई है, इसलिए ध्यान देना है तले में ना लगे। तो दूध को हमेशा चलाते रहना है। अब दूध हाफ रिड्यूज हो चुका है, आप देख सकते हैं एकदम दानेदार हो गया है, तैयार हो गया है दूध। अब इसमें हम नींबू का रस मिलाएंगे। मैंने यहाँ पे वन चौथाई चम्मच नींबू का रस लिया है, आप इसकी जगह फिटकरी भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे नींबू का रस वन चौथाई लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। अब इसे चलाते रहेंगे, तब तक चलाएंगे जब तक कि दूध फट ना जाए। तो दूध फट चुका है, आप देख सकते हैं कितना दानेदार रेशे निकल चुके हैं। तो इसे चलाते रहेंगे। जब दूध गाढ़ा हो जाता है तो नीचे लगने का बहुत डर होता है, इसलिए इसे चलाते रहेंगे। अब मैंने चीनी ले लिया है एक कप यानी 250 ग्राम। तो चीनी को थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। थोड़ा-थोड़ा इसलिए डालना है क्योंकि जब हम चीनी एक साथ डाल देंगे तो ये पानी छोड़ देगा और पूरी मिठाई खराब हो जाएगी। तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके चलाना है, डालना है और इसे दो-दो मिनट तक चला के दोबारा इसमें मीठा डालना है। तो इसे चलाते रहेंगे। और दूध में बहुत उछाल आ रहा है तो बहुत ध्यान से चलाना है, इसमें हाथ जलने का डर होगा तो आप चाहे कोई कपड़ा बांध सकते हैं हाथों में। अब मैंने सारा चीनी डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से पका लिया है। यहाँ पे गैस का फ्लेम आप मीडियम भी कर सकते हैं, लो भी कर सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
इसे बार बार चलाना है क्योंकि दूध गाढ़ा हो गया है और कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे तब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए और एक गोल्डन कलर ना आ जाए। तो आप चलाते रहिए इसे बार बार। इस क्वांटिटी में आप इसे Milk cake के लिए सेट कर सकते हैं। ये इसकी परफेक्ट क्वांटिटी है Milk cake के लेकिन हम लाल पेड़ा बना रहे हैं, इसलिए इसे और थोड़ा सूखा करेंगे। आप देख सकते हैं ये पहले से ज़्यादा सूखा है, ड्राई हो चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और एक बर्तन में घी को ग्रेस कर लेंगे। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं या आप इसे पेड़े का आकार दे सकते हैं। मैंने इसे सेट किया है। एक घंटे के लिए रख देंगे जिससे इसका कलर और चेंज हो जाएगा। एक घंटा हो चुका है और ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसे चाकू की सहायता से अलग कर लेते हैं। साइड से इसे अलग कर लेंगे। अब मैंने इसे गर्म पानी में रख दिया जिसे निकालने में आसानी होगी। तो आप इसे गर्म पानी में दो से तीन मिनट के लिए रख सकते हैं। बहुत अच्छी मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। तो आप भी इस दिवाली ज़रूर बनाइएगा और लाइक वीडियो को कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि ये डिश कैसी बनी है।